हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू एंसी अंट्री तो आई ये वीडियो स्टार्ट करते हैं लेकिन दोस्तों से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे अगर ये वीडियो आप फेस्बूक पे लेख रहा है तो फेस्बूक पेश को भी लाइक किजिए और इंस्टाराम पे सब्सक्राइब करते हैं तो आज गीता का अध्याय दूसरा जो अध्याय है वो स्टार्ट होने वाला है जिसमें संजय जो है वो बोलते हैं तो संजय वाच्य तंद था कृपया विस्टम अश्रूपूर्ण आकोला इच्णम वसी दंतं इदं व्याक्यम वाच्यम संजय ने कहा करुणा से व्याप्त शोक कुल अश्रू पूर नेत्रू वाले अर्चुन को देख कर मधुसूदन कृष्ण ने ये शब्द कहें तात पर भौतिक पदार्थों के प्रति करुणा सोक तथा अश्रू ये सब असली आत्मा को न जानने के लक्षण है सास्वत आ अब अर्जुन चाह रहा है कि कृष्ण उस अज्ञान रूपी असुर का वद करें जिसने उसे कर्तव्य सिफ मुख कर रखा है या कोई नहीं जानता कि करुणा का प्रयोग कहा होना चाहिए दूपते हुए मनुस्य के वस्त्रों के लिए करुणा मुर्गता होगी अज्ञान सागर में गिरेवे मनुस्य को केवल उसके बाहरी पहनावे अर्थात स्थूल सरीर की रक्षा करके नहीं बचाया जा सकता जो इसे नहीं जानता है बाहरी पहनावे के लिए सोक करता है वह सुद्र कहलाता है अर्थात वह व्रिथा ही शोक करता है अर्जुन तो था अतव उससे ऐसा आचरण की आसा नहीं आसा न थी गिंदु भगवान कृष्ण अज्यानी पुरुस के सोक को विनस्ट कर सकते हैं और इसी उद्देशे से उन्होंने भगवत गीता का उपदेश दिया यह अध्याय हमें बहुतिक शरीर तदा आत्मा के वैसलेशिक अध्य द्वारा आत्म सक्षर्टा का उपदेश देता है जिसकी व्याक्या परम अधिकारी भगवान कृष्ण द्वारा की गई है यह साक्षाकार तभी संभा है जब मनुस्य से निश्काम भाव से कर्म करें और आत्म बोध को प्राप्त हो श्री भगवान उवाच्य कुतत्वा क श्री भगवान ने कहा है अर्जुन तुम्हारे मन में यह कलमश आया कैसे यह उस मनुस्य के लिए तनिक भी अनुकूल नहीं है जो जीवन के मुल्य को जानता हो इससे उच्छ लोग की नहीं अपितु अपयश की प्राप्ती होती है श्री कृष्न तथा भगवान अभिन है इसलिए श्री कृष्न को संपूर्ण गीता में भगवान ही कहा गया है भगवान परमसत्य की पराकाष्टा है परमसत्य का बोध ज्यान की तीन अवस्थाओं में होता है ब्रम या निर्विशे सर्व्यापी चेतना परमात्मा या भ प्रामसत्य का अनुभाव ज्यान की तीन अवस्थाओं में करता है और ये सब अवस्थाएं एक रूप है ये ब्राम परमात्मा तथा भगवान की रूप में इन दिव्य पक्षों को सुर्य के दिश्टांत द्वारा समझाया जा सकता है क्योंकि इससे भी तीन भिन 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 पक्ष होते हैं यता धूप प्रकाश सुर्य की सता तथा सुर्य लोग स्वेम जो सूर्य के प्रकाश का ध्यन करता है वह नौ सीखिया है, जो सुर्य की सत्व को समझता है, वह कुछ आगे बढ़ा हुआ होगा, और जो सुर्य लोग में प्रवेश कर सकता है, वह उच्चितम ज्यानी है। जानकार है बोले के विसे में जान सकता है जिसकी तुलना परमसत्य के परमात्मा स्वरूप से की जाती है जो वैक्ति सुर्य लोग के अंतर में प्रवेश कर सकता है उसकी तुलना उससे की जाती है जो परमसत्य के साक्षात रूप की अनुभूती प्राप्त करता है अता जिन सत्य के अध्ययन में रत सारे विद्यार्थी एक ही विश्य में अध्ययन में लगे हुए हैं सुर्य का प्रकाश सुर्य का गोला तथा सुर्य लोग की भीतर्व की बाते इन तीनों के एक दूसरे से विलग नहीं किया जा सकता फिर भी तीनों अवस्थाओं के अध्ययता एक ह कहले व्यक्ति जो इत्यंत धनी आत्यंत शक्तिमान है इत्यंत सुन्दर और तंट विद्वान तथा विरुक्त भी हैं किन्ट जेसकार यह नहीं कह सकता कि उसके परम सार धन्स सक्ती और एक मतग्रशन करिश्न ही ऐसा देव कर सकते हैं क्योंकि वे भगवान है ब्रह्म शिव या नारायन सहित कोई भी जिव कृष्ट के समान पूर्ण एस्वर्यवान नहीं है अता ब्रह्म सहिता में स्वेंarla मघान का निरनए है कि श्रीकृष्ण स्वें भगवान है ना तो कोई उनके तुले न उनसे बढ़कर है वे आदी स्वामी या भगवान है गोविंद रोप में जाने जाते हैं और समस्त कारणों के परमकारण है इस्वरह पर्मक्रिष्ण सचिदानंद विक्रह अनादी रादी गोविंद सर्वकारण कारणम ऐसे अनेक पुरुष है जो भगवान के गुणों से किन्तो क्रिष्ण परम है तोकि उनसे बढ़कर कोई नहीं है वे पर्मकुरुष है और उनका शरीर सचिदानंद मैय है वे आदी भगवान कोविंद है और समस्त कारणों के कारण है ब्रहम सहिता में पांचवे अध्याय के पहले भाग में बताया गया है भागवत में भी भ यहां पर वर्णित सारे अतारों की सुचिया या तो भगवान की अंश्र कलाओ अत्वा पूंड कलाओ की है इंतु श्री क्रिश्न तो स्वय्म भागवान है भागवत के पहले तीसरे और 27 में बताया गया है अत्व क्रिश्न आदी भगवान परम सत्यपरमाई मातमा तथा निर्विशेस ब्रह्म दोनों के उद्गम है भगवान की उत्पस्तिती में अर्जुन द्वारा स्वजनों के लिए शोक करना सर्वता असोभनिय है अतक्रिश्न ने कुटः शब्द से अपना आश्चर व्यक्त किया है आर्य जैसी सभ्य जाती के इसी व्यक्त उन व्यक्तियों पर लागू होता है जो जीवन के मुल्य को जानते है और जिनकी सभ्यता आत्म शाक्षातकार पर निर्वर करती है देहात्म बुद्धी से प्रेरित मनुस्यों को यह ज्यान नहीं रहता कि जीवन का उद्देश से परमसत्य विश्नु या भगवान का शाक अनार यह कहलाते हैं यत्यपी अर्जुन छत्रिय था किन्तु युद्ध से विचलित हो करवा अपने कर्टवे से चयुत हो रहा था उसकी यह कायरता अनर्थों के लिए ही शोभा देती देने वाली हो सकती है कर्टवे पच से इस प्रकार का विचलन न तो अध्यात्मिक ज नुमोदन नहीं किया तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप हमारे चैनल से बने रहे हैं राते राते जैसे कृष्णा